नमस्कार मेरे चैनल पर आप सबका बहुत पहुत स्वागत है आज मैं आपको इस तरह का क्रोशट राउंड थाल पोश या राउंड प्लेस्मेंट या जो भी आप इसको कहें वह बनाना बताऊंगे यह देखिए इस तरह से दिखाई दे रहे हैं राउंड है यह इसमें यह स बनाने के बाद और यह देखिए यह बारी कून है और इसको मैंने सेंटर से शुरू किया है इसमें मैंने 15 डवल क्रोशेट ली है 15 डवल क्रोशेट से आगे इसको हर रो में 15 डवल क्रोशेट बढ़ाते हुए इसको मैंने इसकी एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो द 10 लिन ने कंप्लीट क्यें की इससे किंग्रि किये देखिये यह ए किंग्रि इस तरह से दिखाए दे रही है तो आयजिए इसे बनाना शुरू करते हैं मैंने क्रोश्य ठोक है साड़े 3 mm के लिए बारीक है ये क्रोश्य ठोक तो देखिए इसको बनाने के लिए हम पहले इस तरह सी क्रोस लेंगे ऐसे और अब हम ने इसमें 1,2,3 और 4 चार चैन लेंगे और जो यह हमारी पहली चेन थी इसको हमने यहां से इस तरह अजोड़ते नहीं देखिए यहां से ऐसी और यहां से ऐसे इस तरह यहां पास एक छोटा सा रेंग बन जेगा अब हमने इस थाग्य को इसके उपर से लेंगे और यहां से हमने इसमें एक दो और तीन चेन लेने हैं तीन चेन को हम ऐसा डबल क्रोशेट काउंट करते हुए चलेंगे और इसके बाद हमने इसमें 14 डबल क्रोशेट लेने हैं टोटल हमार पास हो जाएंगे 15 तो यह तीन चे चार पाँच छे इसी रिंग में से हैं मैं आपको 15 डवल क्रोशेट बना के अगले राउंड में दिखाते हैं ये देखिए ये हमारा फर्स्ट राउंड कम्प्लेट हो गया ये मैंने इसमें 15 डवल क्रोशेट कर लिए 15 डवल क्रोशेट हो गया यहां से अब हमने इसमें एक दो तीन जो तो हमारी तीसरी चेन है उसमें से हमने इसको यहां से जोड देना है इस तरह से यहां से जोड देखिए यहां से तीसरी चेन है उसमें से हम इसको इस तरह से जोड देंगे यह देखिए ऐसे है आइसे अ को हाँ अब हमारा हमने इसमें हमारे पहले राउंड यह गया इसमें हमारे पास यह 15 डवल क्रोशे से तो अब हम जो दूसरा राउंड शुरू करेंगे उसमें हमने हएछир डवल क्रोशें में से से हमारी निच्चे वाली चेन थी इसे हमने ऐसे ही छोड़ देना है इससे जो आगे है उसको लेंगे इसमें हमने जब पूरा करते हो आएंगे तब लेंगे तो इसमें से हमने इसमें दो डबल क्रोशेट ले लेने एक और एक ही दो आगे हम फिर से आगले में से दो डबल क्र यह हम इसमें total 30 double crochet complete करेंगे देखिए जो निच्चे वाला chain space है इसमें से हमने एक और double crochet इस तरह से और अब हमारा अगला है अगले में भी हमने इसी तरह से यहां से यहां से यहां से हमने फिर से दो double crochet यह पूरी रो हम इसी तरह से दो-दो double crochet के साथ complete करेंगे मैं यहां आके आपको फिर आगे दिखाते हूं यह दिखिए यह हमारा second round complete होने को है तो इसमें हमने अब मैंने जैसे आपको बताया था पहले हमने तीन chain चोड़ ली तो यहां से जो हमारा यह निच्चे से है इसमें से हमने एक double crochet कर लेने और यह ह इसको जोड़ लेते हैं यहां से वही तरिक्चा है हमारा जोडने का एक दो तीन तीसरी जो है हमारी chain space उसके साथ हमने इसको जोड़ लिया ऐसे अब हमने फिर से एक दो और तीन चैनली बल लेने इसको अब हमने ऐसे ही छोड़ देने जब हम गूम के आएंगे तब करेंग हम इसमें तो अब देखिए हमने यह जो दो हैं आगे हमारे पास यहां पर फस्ट रो में एक थे दूसरी रो में जो सेकंड रोस में यह एक chain space में से दो डबल क्रोशेट है तो इसे देखिए आगे का समझ आ जाएगा तो यहां से हमने एक डबल क्रोशेट अब हमने बढ़ क्रोशेट लें तो यह हम अर पास इस तरहें दो में से तीन बन गए ठीक है इसे तो छोड़ दीचे यह आगे तीन होगे तो अब हमने इसमें सारे में इसी तरह से complete करने हमने हर रो में 15 डबल क्रोशेट बढ़ाते चले जाना है तो आगे देखिए फिर से ऐसे ही होगा यह वेला जो हमारा है देखिए इसको इसी तरह से लेंगे एक डवल क्रोशेट और घय है उसको हमने यहां से दो डबल क्रोशेट एक और एक यही इस इनसे दो और इससे आगए देखे यहां से एक डबल क्रोशेट और यहां से इस तरह है तो यह जो दूसरा से डबल क्रोशेट इसमें से हमने दू लेने अब देखे यहां से इस तरह आप देखिए यह तो हमारा कंप्लेट हो गया अब ये वाला देखिए इसमील हमने फिर से वैसे ही पूरा हमने राउंड इसी तरह से complete करना है एक double crochet एक chain space में से और अगले chain space में से दो double crochet एक और एक ये दो तो इस तरह से हम जब एक double crochet से दो बनाते जाएंगे तो हम अर पास ये इस round में 45 double crochet आ जाएंगे तो यहाँ पर आके मैं आपको फिर आगर करतेएं ये हम बनाते हुए इसके end में आगे हैं यहाँ पे हम रपास ये इस तरह से है तो इसमें हमने बल लेके यह एक double crochet और जो आगे का है में अबनेये इस तो बना हुए है और एक हमने और बना लेना है चो स्थारे, यह हमारा थार्ड राउंड कंप्लिëट हो गया है। अब इसको यहां से इक दो तीन तीसरी चेन स्पेस है हूं। जोड़ देंगे दिखिये ऐसे और इसको इस तरह से बस ची अब हमारा अगला शुरू होजएगा राउंड जोप थर राउंड एक दो तीन तीन चेन बलने अब इसे छोड़ देंगे हम देखिए यहां से इसे छोड़ देंगे और इससे आगे हमने एक डबल क्रोशेट अब ह हमने यह थर्फ रह में 15 soci 왜 थर्ड रहो में 25 रहो हुए तो अब व्रोर्ड में 50 रहो में 60 रहो कर देंगे 30 कैसे होगे हमने हर बार में यह बढ़ाना है यह दो हैं यह देखिए एक में से दो यह हुआ होई तो जो हमारा इधर वाला उसमें से दो डबल क्रोशेट में क्रेव करते नहीं इस तरह से हम हर बार करते जाएंगे तो यह देखिए एक डबल क्रोशेट यह आगया और दो और अगले वाले में से तीन और चार इस तरह से यह देखिए अब फिर से आगे यह ऐसे ही आएगा यहां से दो और जो अगला है उसमें से हमने दो डबल क्रोशेट एक और एक यह दू इस राउंड में हमने साथ डबल क्रोशेट कंप्लीट करने हैं हमारे इस राउंड में भी 15 डबल क्रोशेट ऐसे ही बढ़ेंगे जैसे हमारे इस में बढ़ेंगे तो 15, 30, 45 और अब 60 फिर हमारे फिर से 15,2,3,5,5,75 इसमें हमार पास 15 अगले जो रो हो कि पाचे हमार पास 75 डव गरोशेट होंगे 15 के टेबल के हिसाब से आप रो में यह डवल क्रोशेट बढ़ाते जाएंगे तो मैं यह complete करके आपको फिर आगे दिखाती हूं ये देखिए ये हमने इस तरह से complete कर लिया ये हमारा round round इसी तरह से बन गया इसमें हमारे पास यहाँ पे 15 double crochet थे फिर 30 हुए फिर 45 हुए फिर 60 हुए और इस तरह से हर बार में 15 15 double crochet बढ़ाते जाने हैं इसकी मैंने row जो हैं वो 10 row complete की हैं तो ये इस तरह से दिखाई दे रहे हैं देखिए यहां से अलग अलग पता लगते हैं जब बनाएंगे तब पता चलेगा कि ये कहां कहां से हमने इसमें double crochet बढ़ाया हुआ है तो ये देखिए ये round है एकदम से और ऐसा नहीं है कि ये मूड रहा है या जोल पड़ इसमें ऐसा कुछ निया है देखिए पूरा सही है इस तरह से बना और अब हमने कींगरी बनानी है हम अपने इच्छा से इसमें से जितना चाहतना बड़ा बना सकते हैं तो अब देखिए मैं यहां से जोड ली हमें नहीं है यहां से और इसको अब देखे मैं यहां से इसमें 3 चैन लोंगी 1 2 और 3 इस तरह से 3 चैन ली इसको अब हम बल लेंगे और यहां से आप यह जो डबल क्रॉष्ट है अपने उन के हिसाब से कम जाधा कर सकते हैं और उसके बाद मैंने यह देखिए यह तेज थी तीन चैन और दो क्रॉष्ट और फिर मैंने इसमें आगे दो चेन ले लेनी है इस तरह से बाल लेना है और यहां से मैं इसमें एक double crochet छोड़ दूँगी और यहां से आगे से इसमें फिर से तीन double crochet लूँगी एक, दो, और ती, यह जो chain है इसे आप कम ज्यादा अपने उन के हिसाब से कर सकते हैं और यह double crochet भी आप अपनी इच्छा से कम या ज्यादा कर सकते हैं तो यह दो chain और फिर हमने एक यह निचे का जो हमारा है double crochet का space उसको छोड़ देना है इसको छोड़ेंगे इससे आगे वाले में यहां से एक, दो, और आगे हमारा तीन यह, तीन इस तरह से हम यह पूरा round round complete करेंगे यह देखिए यह ऐसे दिखाई देगा अब फिर से दो chain फिर तीन double crochet इस तरह से यह पूरा round complete करके मैं यहां आके आपको फिर दिखाते हैं यह देखो जी यह हमारा अब complete होने को हैं यहां पर यहां पहुंचके उमें लास्ट में इसकी और यहां से यह दो chain बन लेना है एक यह छोड़ा निच्चे का chain space और अगे इसमें एक दो और ती ठीक है यह हमारा complete हो गया आप इसमें हमने फिर से एक और एक दो दो chain लेली देकिए इस तरह से दिखाई दे रहे हमारा total ऐसे बना हुआ है पूरा यह यहां से और अब हम इसको एक और एक यह दो अब हमने यहां जो हमारी तीन chain थी यहां पे इन तीन chain में तीसरी जो chain है हमारी यह वाली इसके साथ हम इसको slip stitch कर लेगे अब यह हमारा पहुच गया है कि अब हमने यह जो हमारे ऐसे इसको आमने यहां से इसके बीच में लेगाना है ठीक है давайте यह जो जिसमें मैंने यह बिगनर्स के लिए बनाना सिखाया हुआ है तो आप उसमें चोटे चोटे पॉइंट सीख सकते हैं तो देखिये जी इसमें स्लिप स्टेच के मैंने इसको मैंने इसको यहां से स्लिप स्टेच करके इसके अंदर आगे तो यह देखिये इसमें यहां पे हम सेंटर में आगे और यहां पे मैंने एक यह डबल क्रोशेट एक चेन बना लिए तो इसमें हमने तीन चेन बना लिए बल लेन है दो यह तीन जो चेन है यह हम ऐसा डबल क्रोशेट काउंट करेंग तो एक double crochet होगे हमार पास total दो, तीन, चार, पांच, और छे, यह हमारे इस तरह से 6 आगे double crochet, यह हमने इसमें 6 double crochet कर लिए, 3 chain as a double crochet count करते हुआ और आगे 5 double crochet, तो टोटल होगे 6, अब हम बल लेंगे इस तरह से, और यहां से इसमें फिर से हमने 6 double crochet करने, दो, तीन, चार, पांच, और एके 6, ठीक है यह देखिए यह हमार पस इस तरह से दिखाए देगा, अब हमने बल लेने हैं और यहां से, फिर तीसरे में, इसमें कोई बीच में इन दोनों के gap में कोई chain वगरा नहीं लेनी है हमने, तो, इसको आगे देखिए, यहां से सीधा मैंने, यह तीन का gap छोड़ते हुए, बल लेके और यहां से शुरू कर दिए 6 double crochet, तो जिब बस इसी तरह से repeat करते जाएंगे, और हमने इसकी किनारी बना देनी है, तो मैं यह सारी किनारी बना के आपको यहां से, और फिर यहां पर आके फिर दिखाते हुए, यह देखिए, यह हमारे यहां पर आके complete हो गया, इस तरह से, अब इसको बंद करना बताती हुए आपको, इसको हाँ, यह देखिए, बेच में हमने यह तीन डवल क्रोशेट का गैप चोड़ा, यहां से जो हमना आ रही है, तीन चेन थी, उस पे हमने तीसरी चेन में से, इस तरह से लेके और इसको slip stitch करते हैं, यह हमारा complete हो गया, इसको हम एंचे से जोड़ देंगे, काटते हैंगे पर ले फिर चोड़ेंगे, इस तरह से, अब हम रपास ऐसे दिखाई दे रहे हैं, अब हम चाते हैं कि हमारी यहां से भी chain ऐसी बनी रहें, तो हम इसको पिछे से लेते हुए, यहां से इस धग्ये को इस तरह पिछे ले जएगे, इन दोनों में से लेते इसे कस लेंगे थोड़ा सा अब हम पिछे लाके इसकी यहां पर गांठ लगा लेंगे कि यह इस तरह से यह हमारा कम्प्लीट हो गया इसको दाग्य को बीची बीच में खतम करतेंगे यह देखिए इधर से यह इस तरह से दिखाए देगा यहां से तो उमीदे जी आपको यह प्लेसमेट बनाना पसंद आया होगा थालपोष बनाना अच्छा लगा होगा यह डिजाइन सही लगा होगा तो मिलते हैं अगली वीडियो में धन्यवाद